नमस्कार मैं आपके साथ केकेराणा न्योजबोच इंडिया देख रहे हैं वेश्व में ब्रिक्स संगठन की एहमियत लगातार बढ़ती जा रही है इसकी एहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि ब्रिक्स की बैटक पर G7 की भी नजर है वेश्व में ब्रिक्स एक ऐसा संगठन है जो आर्थिक एक जुटता जैसे दूसरे मामलों में G7 को टक कर दे रहा है देक्षिन अपरिका में ब्रिक्स देशों का शिकर सम्मेलन चल रहा है सम्मेलन में आर्थिक गति शीलता जलवायू परिवर्तन जैसे मुद्दो पर चर्चा हो रही है इस बैठक पर पश्चिम देशों की भी नजर है रिपोर्ट के जरिये से पूरा माचरा समझे और उसके बाद इसी पर चर्चा करेंगे ब्रिक्स विकास शील और विक्सित देशों का विश्व सनिय संगठन बन गया है ब्रिक्स की तुला विक्सित देशों के संगठन G7 से की जा रही है आर्थिक गतिशीलता क्रमिक एक जुटता पश्चिन दवावों के विरोध के वावजूद अपने हित को बनाई रखना अगर आर्थिक गतिशीलता को देखा जाए तो ग्लोबल डीजीपी में 26 फिसदी हिस्सेदारी के साथ ब्रिक्स G7 के अर्थ व्यवस्ता को टक कर दे रहा है साल 2000 में विश्वत जीडीपी में G7 के हिस्सेदारी 65 फिसदी थी जो 2021 में घटकर 44 फिसदी रह गई आर्थिक मिशिशक्यों के मिताबिक 2030 तक ब्रिक्स की अर्थ व्यवस्ता G7 से आगे निकल जाएगी युक्रेन रूस के युद्ध के बाद रूस की चीन से निकटता बड़ी है दोरो देशों के रणनीती मुख्यरूप से पश्चिम देशों के विरोध की है रूस और चीन की पूरी कोशिश ब्रिक्स को पश्चिम देशों के विरोध में खड़ा करने की है जबकि भारत दक्षिर अफ्रिका की कोशिश से संगठन को पश्चिम देशों के विरोधी संगठन की छवी से बचाने की है भारत के लिए ब्रिक्स कई वज़ों से महतपूर है ब्रिक्स में भारत की रणनीती, विश्वराजनीती में सभी देश अपना रुट्वा और संतुलन साध्धी की कुशिश करते हैं ब्रिक्स भारत के लिए यही काम करता है ब्रिक्स ही भारत को रूस और चीन की समकष खड़ा करता है ब्रिक्स की वज़ा से भारत चीन की प्रभाब को संगठन के अंदर संतुलित करता है ब्रिक्स की वज़ा से भारत खुद को पश्शिम देशों के दवाब से मुक्त रखता है इसकी वज़ा से पश्चिम देश रूस पर लगे पतिबंद को लेकर भारत पर प्रेशन नहीं डाल सकते भारत की पूरी कोशिश ब्रिक्स को किसी का विरोधी संगठन बनाने से बचाने की होगी तो वही चीन और रूस की कोशिश से पश्चिम देशों की वरोध में खड़ा करके अपना हित साधने की होगी ऐसे में भारत को दूसरे सदस्य देशों को और साथ लाकर ब्रिक्स से सिध्धानतों को बनाए रखते हुए राश्ट्रे हितों को साधने में बड़ी चुनौती है न्यूज वाच इंडिया ब्यूरो तो ब्रिक्स शिकर सम्मेलन को लेकर भारत के रणनीती किया है और आगे भारत ब्रिक्स इस संगठन सम्मेलन के साथ साथ कैसे आगे बढ़ता जा रहा है एसी मुद्धों पर आज हम चर्चा करेंगे हमार साथ जो महमान चुलगे उनका परीचे आपसे करा देते हैं हमार साथ सुरेश कुमार गोयल है जो फूर्ब राचनाइक है और रोबिंद्र सचदेवा है फोरन एक्सपर्ट है आप दोनों का स्वागत है नियूस वोच इंडिया पर सुरेश जी जिस तरह से प्रैधान मंत्री ने भाशन दिया साथ ब्रिक्स के विस्तार की बात की और उसमें भारत को बढ़त भी मिली किस तरह से इन चीज़ों को देखा जाए नमस्कार पहले तुम मैं यह कहूंगा की हमें ब्रिक्स को जी सेवन के संकश करके कंपैरिजन नहीं करना चाहिए जी सेवन का उदेश बिलकुल अलग था अलग है और ब्रिक्स का जो देख़े है वो बिलकुल अलग है जब जी यह ब्रिक्स शुरू हुआ पहले यह आर फिर बिखर बना दोजार नावन नुमें ब्रězwिल के जोइन्क करने के बाद में अ फिर बाद में साउथ अफ्रीका इसमें शामिल हुआ इसका उडेश मेली यह था कि ग्लोबल साउथ की तरफ से जो जितने सब्सक्राइब कर ने जिसमें की सारे देश इकठा होकर के जो इमर्जिंग एकॉनॉमिज है उनकी समस्या क्या है उनकी समस्या को किस तरह से रिजॉल्व करना है इसके ऊपर ध्यान दिया जाये जबकि जी सेवन और उसके बाद में फिर जी फॉन्टी भी आया उनका अलग था उनकी उनका उदेश था कि डिवलप्ट इकनोमिस की तरफ से जो फिनेंशल साइड अफ एकॉनोमी है वो किस तरह से मजबूत की जाए ताकि उनका फायतार है कि वह उल्जे नहीं जादा हल की ना हो जाए मैं यह कहूंगा की आजकल का जो उत्धेश य Hilfक घृ ऋए ट्र लश्चया कलना है या जो साँज कंट्री करना है आजकल की जो इकॉनोम लोगतिश चाहे वो भारत की हो ब्रेजील की हो ऐके की हो यूजड़ यूएस्यीग हो चाइन की लिग अस आल आई मेरनव almond कि आजकल जो चलता है लफ्ज वो है मार्केट चेंज मार्केट सप्लाइज किसी भी देश की एकोनोमी अलग अलग हो करके वह आगे नहीं बढ़ पाएगी कोई भी देशों जे चाहे वो जी सेवन का हो या जी ट्वंटी का हो या साउथ का हो तो उसके लिहाज से अगर देख कि ग्लोबल साउथ को तरह से जो बाकि जो डेबल अगर लाकर के काम किया जाए ताकि वो दोन्हें कठा काम कर सकें कर सकें वैस्फिक एकोनोमी के लिए जब तक कि विश्व में एकोनोमिका सुधार नहीं होगा जब तक कि विश्व कि आःज से दो नहीं पड़ेगी कोई कोविट के बाद में देख लिया है कि अलग-अलग हो करके काम नहीं कर पाएंगी तो इसलिए मैं यह कहूंगा कि ब्रिक्स में आप पोस्ट दिखा रहे हैं भारत के रहनीती तो भारत की रहनीती यह है कि जो विश्व की जो में में आर्थिक इंस्टिशूशन से एरेंजमेंट से उनको किस तरह से एकठाला के काम करें तो यह जरूरी है हमको ब्रिक्स को एंटिवेस्ट या प्रो यूवेस्ट या प्रो चायना करके नहीं देखना चाहिए जी नभी तरही कहूंगा बाकी बाद में बिलकुल बिलकुल सच देवा जी जैसे उन्होंने कहा कि इन ब्रिक्स को उसे नजरिये से नहीं देखना चाहिए चीन के साथ या उसके वरोध के तौर पर नहीं देखना चाहिए लेकिन जो बाते लगातार निकल कर सामने आ रही हैं कि भारत ने विस्तार की बात की रूस इस समर्थन किया और चीन के दाउं फेल हो गए मैं आजू कर बिल्कुल है सुरेश यह लेकिन जो लगयतार बाते निकल कर सामने आ रही है कि उनकी जैसे ही कि रूस ने समर्थन किया है से विश्तार का और चीन के दाउं फेल हो गए है तो क्या उनको अलग करके देखा जाए या यह एहमियत रखती है बाते भारत में जो कहा है कि हां हम विस्थार का समर्थन करते हैं लेकिन उसके ऊपर होना चाहिए हमारा चुरू से ही हमारा जो आप प्रोच रही है वह यह है कि हम दिश के से परकूर का विस्थार करते हैं लेकिन विस्थार के लिए है कि चाहिए यह नहीं कि पॉंच देशें कल 15 आधे यह को मेंबर बन रहा है चले भी आप भी आजाइए यह जो रेंडम भो फटी है उसे को किसी का मकसद रहो नहीं है हम कहते हैं एक्सपैंड करें लेकिन एक्सपैंड करने के पीछे कोई एक परपर्ज होना चाहिए हूं हम इसलिए एक्सपैंड कर रहे हैं जब Tक परफॉस नहीं बनता है गैलाइन यी बनती है और तो उसको अभी बनता है और जो आपने कहा कि रूस ने सबोस्त प्रस्ताव वरपनल समर्थन पीजों कि छीन पीछा डिया मेरे को तो ऐसा नहीं लगता है बलकि दो समर्थन के पीछे जादात्र हथी दुह अरुमुञ उसके यूपी चीन चाहता है कि शांगाई को अपरैशन और्गनाजिशन की तरह यह यह भी जो संस्था बनती है ब्रिक्स वह एक चाइने संस्था बन जाए तो उसमें उसके जितने समर्थक होंगे उसके लिए तो अच्छा ही है यह यह तो मुझे नहीं लगता कि चीन पीछा दिया चीन गेम खेल रहा है चाहिए अपना वह दिखा जाया कि इसको चीन का पीछे हटना नहीं चीन गेम खेल रहा है इस तरह से देखना चाहिए तैंक्यू प्लेजर और विद्धियू और यह चीन खेल खेल रहा है ठीक है ना बट काफी पॉइंट्स कवर हो गए पर मैं थोड़ा पीछे आता है कि ब्रिक्स जो है जब जाना फोरम था हर साल इन देशों के लीडर्स आके मिलते थे ट्रेड एकॉनमी फिनैस इत्यादी डिस्कस करते थे कोई खास यह मेजर रूप नहीं ले रहा था 19 तक 19 के बाद ये पहली बार मीटिंग हो रही है और 19 और अब के बीच में क्या हुआ है दुनिया बदल गई ह बदल रही है बिलकुल कोविड हुआ लिसंस जैसे अंबास्टर बता रहे थे यूक्रेन वार चल रही है इसके भेंकर इंपक्ट हो रहे हैं और चाइना अमेरिका की टेंशन उसका भी सब समझ रहे हैं तो इस समय दुनिया एक तरह से री कंस्ट्रक्शन हो रही है एक नई नया वर्ल्ड ऑर्डर बन रहा है इस समय हर देश अपने इंट्रेस और अपने जो भी कुछ रिसोर्स या सप्लाइचेंस कहिए इकॉनमी कहिए इन सब चीजों को देख करके अक्टिवली काम कर रहे हैं सारे देश इसलिए अब आप देखेंगे जब भी कोई मीटिंग होत हैं जबकि दुनिया का आर्किटेक्चर एक नया बनने जा रहा है और इस नए आर्किटेक्चर में येस मोटा मोटा एक तो यह हो रहा है अमेरिका और वेस्ट का ग्रूपिंग एक तरफ जा रही है और चाइना अकेले ही चाहे या कुछ देशों के साथ अलग की तरफ जा है इनके इलावा बहुत सारे और देश हैं जिनमें मानी हैं सबसे पहले शाद भारत है हम बहुत और देश हैं वो भी देख रहे हैं कि हम क्या गुट बाजी करें या हम अपना इंडिपेंडेंट गुट बनाएं और अगर हम अपना इंडिपेंडेंट गुट बनाते हैं त अब दर चाइना भी Global South की बात करता है, पर याद रखें, चाइना की जो पर-Capita GDP है, उसके साब से चाइना अब South की country नहीं है, 14,000 डॉलर या 13,800 डॉलर एन्वल पर-Capita GDP जिस देश की हो जाती है, उससे उपर वो आप कहें तो विक्सित पाना जाता है, चाइना तो विक्सित पे आ गया है, तो चाइना तो ट्रू लीडर नहीं हो ना, Global South का, और चाइना खुदी इतना बड़ा है, तो यहाँ पर जो ब्रिक्स की अभी expansion की भी बात हो रही है, अब यह जब नहीं दुनिया बन रही है, ब्रिक्स के बात बहुत अच्छी opportunity है, और भ ब्रिक्स में एक जो main चीज है, यह पांचों member का equal consensus है, या उल्टा मान लीजे कि अगर कोई एक member नहीं मानता तो veto है, उल्टा हम कर लें ठीक है ना, तो कोई भी जो चीज होगी ब्रिक्स में, उसमें हमारे पास veto है, बट हम यह contribute करना चाते हैं, देखना चाते हैं कि middle path रहे क्या यह platform केवल एक group बन रहा है, एंटी अमेरिका आवाज के लिए etc, बट कई चीजे से बड़ी concrete हैं जो में बड़े फाइदे की हैं, जैसे कि यह group यह देख रहा है कि एक financial network बनाया जाए, आप swift network को शायद आपके दर्शक जानते होंगे, सुना होगा, दुनिया मर की banking dollar transfer क इवल उस network से होती है, जिसको अमेरिका control करता है, majority chair, अब रश्या पे जो sanctions यह हमारे bank, रश्या हो क्यों नहीं बेज़ पाते पैसा, क्योंकि वो network नहीं यूज कर पा रहे हम, तो BRICS में एक एहम यह discussion हो रहा है कि एक कोई नहीं network बनाया जाए, जो किसी पे dependent ना हो, वही आस है, दस साल बाद, बीस साल बाद, क्या पता, अमेरिका का कहां रवय या, किसका कहां रवय या, एक independent हो, हमारा interest उसमें है, इन देशों के बीच में local currencies में trade हो, हमारा interest है, रुपे में, हम ruble, रुपे, rial, साओधी, यह वो करें, अभी मैं common currency की बात नहीं कर रहा हूँ, वह अलग बूल जाहिए आप, कि आपस में ये देश, अपनी currencies में deal करें, उससे हमें saving होती है, फाइदा होता है, में dollar conversion का rate नहीं लगाना पड़ता हमारे bankों को, ओके, और हम एक तरह से dollar से थोड़े independent होते जाते हैं, और ये केवल हम ही नहीं, ये जो पूरे BRICS के member हो, या पू किस तरह के देश को हम admit करेंगे, ठीक है, फिर दूसरा में, इस संस्था की guidelines क्या है, इसका कोई अपी तक charter नहीं है, जैसे हम बात करेंगे, दो जार रून नहीं सकता हो, इक एन्वल फोरम था, मान लीजे, मातर रही, तो एक तरह की constitution कुछ बने, ये common minimum program बने, इस संस्था क कि हम ये चीजें करेंगे, महारा direction ये रहेगा, तो जब तक वो criteria clear नहीं होगा, और जब तक ये direction, guidelines and objectives of the organization defined नहीं होंगी, तब तक इसको expand नहीं किया जा सकता, ना करना चाहिए, और जैसे, अभी again, Ambassador Gowell, वाइस भी बता रहे थे था, आपने एक को कर लिया, दो को कर लिया, सब अलग-अलग भाग रहे हैं, तो ये वो हाल हो जाएगा, इसे सार्क कहारा, बिल्कुल लेकिन मैं इसी में ये सवाल पूछना चाहता हूँ, कि जिन मानदंडों की बात की जा रही है, वो मानदंड क्या हो सकते हैं? आ, ग्रेट कुश्चिन, इसका तर्मास्ट गोईल बताएंगे, बट मानदंड में देखिए, दो तीन चीजे हैं, जो प्रिंसिपल्स होने चाहिए, कि इस और्गनाजेशन की, इडियोलोजी क्या रहेगी, वो कही नहीं रिफलेक्ट होना चाहिए, उन मानदंडों में लि किसी के प्रिशर में नहीं जाएगी, जो भी डिसिजन होंगे, बहुत ही डिमॉक्राटिक होने पड़ेंगे, पर उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लब एक्स्पैंशन में यह भी आईगी, यह जो पांचों देश हैं, अब मानिए आपने पांच और एड कर लिए, पांच मे के तो अभी कुछ होई नहीं पाएगा, तो क्या फिर इन पांच के पास ही वीटो रहे जाएगा, तो इस तरह के मापदंड को डीप डिसकुशन विद ऑर्गनाईजेशनल एक्सपर्स ऑन इंटर्नाशनल और्गनाईजेशन उन बना, उसका जो भी खाका बना, तो उस तरह है कि मापदंड करने पड़ेंगे, बिल्कुल, सुरेश ची मेरा आप से यही सवाल है, क्योंकि सचदेवा जी ने कहा कि आप बड़े बेतर तरीके से इसको बता पाएंगे, कि आखिर इसके मापदंड क्या कुछ होंगे, जिन सदस्यों को हम शामिल करेंगे? अगर उन्होंने यह कहा, तो मैं उनकी जो, इसका मैं धन्यवाद करता हूँ, कि उन्होंने मेरे कुछ काबिल समझा, लेकिन मेरा इसको लगता है कि वो अपनी मुश्किल मेरे उपर डाल रहे थे, बजाए में बड़ाई करने, पर मैंने कुछ फ्रेम बग दे दिया, सर्श करने करत् दया है, लेकिन एक उचीज़ कहुंगा में इससामबले में, ऐक वो आपने जगी सिंगी घजल तो सुनी होगी न कि बात निंगी तो बहुत दूर तलग जाएगी, बिलकुल, बिलकुल, तो तो टो रन्नीतिक निरणय भी ऐसे ही होते हैं, जब रन्नीतिक निरण लेने के लिए उनका लॉजिक नी अपना स्वार्थ अपना नहीत स्वार्थ सामने आता है और वो चीजे खोले में डिसकस्ट नहीं होती है इसलिए मैं कह रहा हूं कि जो पांचों देश हैं इसमें चीन और इंडिया और रश्या मैं बैभी ब्राजील की इसलिए बात नहीं करूंगा उन तीनों के ही जो नहीं स्वार्थ हैं वो अलग अलग है आप जानते हैं भारत तो रश्या साथ में हो सकते हैं लेकिन चीन और भारत के बीच में एक तरह से कॉंपितिशन है तो मैं यह कहूंगा कि बजाए यह करने के अभी ब्रिक्स को एक्सपैंड करने के लिए क्या माफ दंज होने चाहिए यह को करना क्या है जै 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 अफ्रीका के जादा देशों को उन्हों और निमंस्ता में क्या करना है तो उसकी दृष्ट्टी से मैं कि अफ्रीका के जादा तर देशों को उन्होंने वहाँ पर निमंत्रिट किया भारत वहाँ पर है भारत पहले बोल चुका है कि जी ट्वंटी में एक ग्लोबल वॉइस अफ साथ होना जरूरी है और मैं पहले कह चुका हूं कि आत्री व्यवस्ता के लिए सब देशों का साथा करना जरूरी है तो यह अच्छा निड़न है कि एक तरह से जो अफ्रीकन कंट्री जिनकी मेजॉरिटी है और जिनको एक विकास की बहुत जादा जरूरत है वह और जो बाकी देशें उनके बीच में संवाद हो बात विबाद हो देखें कि आत्री में क्या करना चाहिए ताक एकक एकनोम्टिक मौल बंगिया इंडिया का एक एकनोम्टिक मौल बेर ब्राजिलिया का आशिया न अलग जा रहा है अिaky अपने इसा करने की बजाए जो ब्रिक्स नाम हैं वो पांच देश है उनका पहला-पहला अक्षर लिया गया और उससे इसको बनाया गया जब तो अगर पाउच और एड हो जाते हैं तो किया ये नाम बदलेगा? नाम बदल जायगा, नाम बदलने में क्या है? आप देखे, पहले सार्क था, फिर सार्क में काम नहीं हुआ, बिमस्तेक आगया, बिमस्तेक का नाम जो पहले रखाकी, जो कंट्रीज थे, उनके पहले अप्टूरों से बनेगा, फिर वो एक Bay of Bengal Initiative के नाम से आगया, नाम से से देखना है जी बिल्कुल हाँ सच्देवा जी आप कुछ कहना चाहते हैं इसी पर मेरा एक सजेशन है नाम को लेकर के विद्यो पर्मिशन पहली बार हम लोग कह रहे हैं इस नई संस्था जितनी भी बने आगे जाके 15 20 30 की बने इसका नाम होना चाहिए ब्रिक्स जे भी आर इसमें इंटरस्टिंग चीज है जो कॉरेंस्टी या कॉमन करेंसी नौत नाइशनल आपस में बड़ कॉमन करेंसी हो जब हो वो बड़ी दूर की बात है शायद बढ़ बात जो चली थो जाहीगी दूर तलड बेलकूल बेलकूल हैं सबकी कुरेंसी आर से शूरू होती हैं पांचों की, हमारा रुपी, चाइना का रिमेंबी, रश्या का रूबल, साओध अफरेका का रैंड, और ब्रजील का रियाल or something. तो वो आर से शुरू होती है, पांचों की करेंसी, तो जो फ्यूचर में अगर इन पांचों की चली, और ये पांचों वीटो बॉस बन गए, जैसे यूएन में फाइव पर्मनेंट मेंबर्स हैं, तो उस करेंसी का नाम शाहिद आर से भी शुरू हो सकता है. ये common currency बड़ा attractive idea है, कि हम एक common currency में आपके वेफार करेंगे, या अपनी currency वेफार करेंगे, अगर अपनी currency में वेफार करते हैं, कभी भी trade पूरा तो बैलेंस होगा नहीं, किसे के पास में डूसरी country की या अपनी currency जादा रहेगी, उस currency को settle करने के लिए भी कोई mechanism बनाना प पाएगा, दूसरी चीज ये हमने देख लिया है, चाइना से जब ये चाइना ने रिष्या से तेल लिया, यान में पेमिंट किया, हमने भी तेल लिया, पेमिंट किया, अब वो कहते है कि आप हमको यान में पेमिंट कीजिए, अरे भाई आप ये बताईए, कि एक जो competitive economy है, हम उसकी देश की अर्फिक प्रस्तों को मजबूत क्यों करें, क्या हमारे को पागल कुते ने काता है, कि हम आपकी currency में अग्यापर करेंगी, तो इस सोचने वाली बाते हैं, एक दम नहीं होंगी, तो currency का विषय बहुत complicated नहीं है, जी. मैं इसमें एक चोटा सवाल ये चाहता हूँ, कि अगर common currency बनेगी, तो उसका आधार क्या होगा, क्योंकि अगर हम पाँचों देशों की currency की बात करें, तो सब में कुछ ना कुछ फर्क है, कहीं कोई बड़ा है, कहीं कोई चोटा है, तो फिर उसके आधार को कैसे तैक किया जाएगा, मुझे नहीं बालू, इसलिए मैं कहता हूँ, कि बहुत कंप्ली के दिए ये, ऐसे इस तरह से काम नहीं बनेगा, सोचना पड़ता है, इसके बारे में इतना आशान नहीं हो गई, तो इसमें दो तीन चीचे हैं, बहुत ये क्रेटिव डिसकुशन हो रहा है, थै बैंक नया बनाना पड़ेगा, सेटलमेंट्स का, एक नया सेंटल बैंक बनेगा, तो वो बहुत दूर है भी, अब ये करेंसी चाहिए, तब जब भी बनेगी, इसका क्या हो सकता है, सिस्टम अगर बनी, इसका मैं आपको एक कॉंक्रीट फॉर्मूला दे सकता हूँ, इसका करके ये वेटिड करेंसी बन सकती है, वो एक अप्रोच हो सकती है, फूचर में, बट उससे भी पहले फिर अभी ये जो पूरे इंस्टिशन मेकानिजम बनाने पड़ेंगे, तो कॉमन करेंसी की बात अलग गई, अब बात आईए, नैशनल करेंसी में, लोकल ट्रेडिंग आपस में, absolutely yes, हम चाते हैं हो, बट हम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, हम रश्या के साथ जो रूबल ट्रेड कर रहे हैं, इसमें, I think हमारा 45 बिलियन है, हम रश्या से करीब 40 बिलियन इंपोर्ट किया और 5 बिलियन हमने एक्सपोर्ट किया है, हमने रश्या को अभी करीब 30 ब तुम मुझे या तो युवान दो, या आप मुझे दिरम दो, UAE का, क्यूंकि उन दिरम से और युवान से मैं इंटरनेशनल मार्किर से मैं कुछ करी सकता हूँ, आपके रुपे मेरे लिए किसी काम के नहीं है, यह हमारा रुपी, रुबल ट्रेड अभी फसा पड़ा है, स रुपी, रुपी उन्डिया भी कह रहा है, तो इवन बाइलाटरल ट्रेड अभी आपके रहे लोकल करेंसी में बाइलाटरल ट्रेड में भी बड़े चैलेंज्चेस हैं, तो उनको पहले सुल्टाना पड़ेगा, बिल्कुल, बिल्कुल, यह नैशनल करेंसी की बात, इसके लिए शुक्रिया और अपना समय देने के लिए शुक्रिया लेकिन अब ऐसे में सवाल यही है कि ब्रिक्स सम्मेलन का आज आखरी दिन और इसी के साथ अब देखना यह होगा कि आखिर क्या कुछ इसमें तैह होता है पांच देशों को जो अन्य पांच देशों को अभी जोडने की बात चल रही है उसके विस्तार पर बात चल रही है और साथ ही बात ये भी चल रही है कि इनके लिए कुछ ना कुछ माप दंड तै होने चाहिए तो आखिर वो माप दंड क्या निकल कर आते हैं या फिर जिस करंसी को लेकर हम बात कर रहे थे उस पो है तो दूर की बात लेकिन सवाल यही है कि आखिर उस पर जब सहमती बनेगी तो कोमन करेंसी के तोर पर क्या कुछ निकल कर आएगा और क्या देखने के लिए मिलेगा ये भी देखने वाली बात होगी फिलहाल इतना ही लाइगातार कपरों के लिए देखते रहे हैं न्यूज पोच इंडिया नमस्कार